हेलो मैड़ी और फ्रेंड वेलकम बैग तो माई यडूब चैनल आसा करते हैं आप बिल्कुल स्वस्त होंगे मस्त होंगे और इंज्वाइक करते हैं तो दोस्तों आज हम आज चुके हैं डाली गंज के मेले में जो की लगनव का अतिहासिक और बहुत ही पुराना मेला है तो और इसके अपोजी साइड में आपको कार की पार्किंग होती है जिसका प्राइस है मात्र पचास रुपए पार्किंग की बहुत ही अच्छी सुविदा है आप अपने गाडियों को पार्क कर सकते हैं और यह है डाली गंज का जो गेट है और चलिए करते हम यहां से एंट्र आ रहा है और आप उसे देना चाहते हैं कोई गेट को भी बिल्कुल बजट में तो तुरंत रुख करिए डाली गंज के मेले में यहां मिलेगी आपको वह चीजे जो आप देखते हो माल वगयरा में और देखकर आप जेब टटोलते हुए चले आते हो तो दोस्तों यहां मि यहां में और से बात पहुआ हैँ हार से सबसे से सздरी 1 वाले सामान है अनौ सरी sunrise में यहां मात्र 5 रुपाई में चैज करें यह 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 मांत्र पांच रूपए में आप देखे में इन पांच रूपए में हैं आप सारी जाव के घृक्र में 642 ideology कि यहां पे संधी रखी है यह इंवाद देख रहा है ना यह मातर दस रुपए में आको मिल जाएंगे और यहां पे आप बहुत ज्यादा भीड़ देख सकते हैं तो आएएं आप और दिल्ली वाला है कॉन सा है ये दिल्ली वाला ये मुंबई वाला है जो की मातर सवाने आपको मिल जाएगा और यहां कहीं भी आपको नहीं मिलेगा यह आपको देख सकते हो तो देखने को मिलेगा मार्त तीस रूपए में यहां पर देख सकते हो बहुत प्यारा प्यारा कलेक्शन आपके लिए ले आएंगे सिर्फ तीस रूपए में और यह आपको कहें और नहीं मिलेगाएं सिर्फ आपको डालीगंज की मेली मेली मेल सकता है हर माल सिर्फ 10 रुपएं में और आप यहां पे देख सकते हो बहुत ती चीजह रहें और आप कुछ सब कुछ आपको मात्र 10 रूपय में लेजा सकते हैं आपको सबकों मिलेंगे देखने को मात्र 10 रुपए में आपको अगर हम यह सुई रखने के लिए दिखा देना इसमें बहुत सारी सुईयां भी है अगर आप मसीन वगएरा है आपके घर पे तो यह मात्र 10 रुपए में ले जा सकते अभी यह आप देखो यह है इरेजर और सौपनर इधर से देख करके तो आप कमेंट जरूर करिएगा कि यह क्या चीज है कि आपको पता है यह पहले भी देखा है यह अगर हम इसकी बात करें ना तो यह नई तरीके का इरेजर है इससे भी आप इरेज कर सकते हो यह है मारकर यह भी मात्र 10 रुपए में और यहां पे है आपको पैंस चीज करें और देखने का चीज fünf ठीने के सौकेन है तो एक नजर आप यहां भी आपम से कुछड़ा और आपके जल्पान अगेरा कर सकते हो कि कि तो फ्रेंट्स अभी हम पहुंच चुके हैं क्रॉकरी की सौप पे जहां पर आपको मात्र दस रुपए में यहां पर यह सारी चीजे आपको मात्र दस रुपए में मिल जाएगी यह आप देख सकते हो बहुत प्यारी-प्यारी का टोडिया है और अगर आपको वाइट कलर में चाहिए तो वाइट में भी है बहुत प्यारी-प्यारी कलेक्शन है यहां पर यह सारी जो आपको दिख रहा है यह सारी चीजे आपको मात्र दस रुपए में मिल जाएगी और यहां पर फोड़ा सा और साइड में जो यहां पर लग रखा ना अगर हम इसकी बात करें तो य मात्र आपको 20 रुपए में मिल जाएगा और इसके तो बगल में राउंड से प्लेट चाद यहां कुछ शूरत लग रहा है देखने में यह आप यहां से आकर के 100 में तीन पीस ले जा सकते हो फ्रेंट्स आप यह जो कॉफी मग देख रहे हो ना यह आप देखिए यह मातर 20 रुपए में आपको मिल जाएगा यह देख सकते हो इसमें कलर भी बहुत सारे हैं आपको ना कॉफी इमा की बहुत ही अलग अलग वराइटियां देखने को मिलेंगी जो कि मातर आपको अगर इस कॉफी मंग की बात करें ना यह मातर आपको 30 रुपए में मिल जाएगा यह देखिए आप फ्रेंट्स यह जो आपको अलग-अलग मॉडल का आपको देखने को मिल रहा है ना यह अब करें सारे आपको मातर 30 रुपए में मिल जाएगे और यह आप देख सकते हों बहुत ही खुपसूरत वाईट और ब्लैक के कॉमिनेशन में है और अगर हम अंदर की बात करें तो इसके अंदर पूरा ब्लैक आपको मिलेगा जो कि मातरत तीस रुपए में अगर हम इसकी बात करें यह आपको पचास में दो मिल जाएगा यह आप अपने डाइनिंग टेबल वगएरा पर सजा करके अचार वगएरा रख सकते हो यह बहुत ही खुशूरत खुशूरत यहां पर लगया है मर्जबान अभी हम पहुँच्चु के इस चट्पटी दुकान पहे तो बहिया बताओ कौन सी जादा चट्पटी लगती है यह तो इसमें क्या-क्या मिला रखा है तेस्ट का नहीं पड़ेगा है आप आप कैसे खिलाते हो साथ में सो ग्राम और हमें सौगराम नहीं जहीं ऽुल्ए आप इतना इसे तेस्ट कर लो यह यह बाए बोल रहे हैं तो चलते हैं बहुत ही सर्मार है यह आप देख सकते हो इस स्टील वाली शॉप पे हम पहुंच चुके हैं यहां पे हरमाल 40 रुपए में हैं आपको यह चॉप करने वाली मशीन से लेकर के ग्लास प्लेट खाली और यह आप देखो काफी मजबूत लग किए आप खाने को अगर इसमें रखो तो और यहां वे बहुत सारी चीजें हैं बहुत सारी कलेक्शन हैं जो आप देख सकते हो यह पर फ्लेट खाली यह बहुत सारी चीजें और यह प्लासिक के जो रख्टिक है ना बकेट वगएर सब कुछ आपको मात्र सौ रुपए में मिल जाएगा और यह आप देख सकते हो बहुत ही मजबूत है यह भी मात्र सो रुपए में यह देखो टिफिन जो लंच बाक्स है यह भी मात्र सो रुपए में और अगर हम इस थाली कोई की बात करें न यह भी आप देख सकते हो यह भी मात्र सो रुपए में यहां पर यह कड यहां पर आप यह बर्तन भी देख सकते हो यह भी मातर सौ रुपाय में अगर अम इस टे के सेट की बात करें ना यह भी आपको मातर सौ रुपाय में तीन पीज का सेट यह भी आपको मिल जाएगा जोकि इसमें कलर कॉंबिनेशन बहुत सारी है कोई बी कलर आप यहां से ले यहां सबस्ते जा सकते हो बहुत सारी चीजें हैं जो कि मात्र है सो रूपय में आपको जाएगा विश्ट प्रेंड़ंस न कुछ रहे हो इसां रूपय में 30 मिल जाएगा जो कि बहुत प्यारा लग रहा है यह बगल में लगा है सो में 2 वाली पीश और यह आप देख सकते हो दों में दैट है और यह हैं जो है जो झोटा है आप देख सकते हो और यहां भी आपको यह दो कलाकारी है वी derivative कितना ही खुर्शूरत लग रहा है यह गालेक्शन और यहां पर वहाँ प्लावर पाड दीए हुए है च ali यह आये जाने फिर इसके प्राइस क्या है और फ्रेंड्स अगर हम इस फ्लावर पॉड की बात करे ना तो ये 25 में आपको पेर मिल जाएगा फ्रेंड से डाली गंज के मेले में हमें देखने को मिला एक न्यू कलेक्शन यानि कि यहां पे जो लकड़ी का यह पार्टीशन बना हुआ है ना बहुत ही अच्छा बना है और आप ऑनलाइन देखते होंगे और इसमें आप दे सकते हैं पार्टीशन में जाली लगए है वह साथ टाइप की होते और इसमें सिर्फ दो ही है जो कि बहुत ही खुपसूरत लग रहा है यह आप देखो दूर से है है बहुत ही खुपसूरत लग रहा इसकी जो प्राइस है यह मात्र 10,000 रुपय है अगर हम इस कंगन की बात करें यह मात्र पचास रुपए में आप यहां से आ पर के कोई भी आप यह गंढ ले जा सकते मात्र पचास रुपए में तो यह पाऊदान आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा है और यह भी आपको real you तूंघं को प्लेखने ना यहां हम पहुंच चुकत है हरमाल साथ वाले में और आपको यहां पर सारी चीजिये deal मात्र साट रुपए में देखने को मिलेगी इस प्यारी जहुंकियों का कलेक्शन है ये भी मात्र साट रुपए और यह प्यारे प्यारे से दिंग आपको देखने को मिल रहा है ना बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत विंग है यह भी मात्र आपको साथ हुपय में मिल जाएगा कि अगर प्राइस की बात करें तो यह आपको मिल जाएगा साड़े चार सो में और यहां पर है एक छुटकू सा और साइकल यह आपको धाई सो मिल जाएगा और उसके बगल में यह प्यारी सी जो टोकरी दिख रहे हैं यह ना हिलते वे इसकी भी प्राइस है धाई सो रुपए तो प्रेंट्स अभी हम आ चुके हैं ऐसी दुकान पर जह लगाना होता है और ओर आप यह अगर कप्ल जायए पने कपल को भी जिफ्ट कर सकते हैं और यह हैं सिंपल और यह हैं नाम लिखा हुआ तो तीन रुपए आपको एक्स्ट्रा देने हुआ सबस्के यह यह सब्सक्रां के देखा अरफ के लिए दिए को भरीट आपको देखने को मिलेंगी बहुत सारी लोग के पर आपके लिए है और आप यहां पर देख सकते हो बहुत सारी चीजे के हिसाप से है चाहे वो लड़की हो या फिर वो लड़का और यह आप जो गन देख रहे हो ना यह बहुत ही बड़ी सी गन है और इसके प्राइस की बात करें तो यह मात्रा आपको 40 रुपए में मिल जाएगा है ना बहुत का 110 रुपए में और अगर यह प्यारी शीग दॉल दॉल की बात करें ना तो यह डॉल की डॉल dalla जाएगी जो कि बहुत ही बढ़ीए भीकल इस दिखाना धरना कितनी व्यद्यिक में और यह आप देख सकते हैं अगर हम इस जॉकेट के बाद करें तो यह भी मात्र 500 रुपए में आपको मिलेगा और यह जो जॉकेट दिखा रहा है इसकी प्राइस क्या है प्राइस की बात करें तो यह जो उपर जॉकेट है यह जार सो रुपए में आपको मिल जाएगा आप देख सकते हो प्यारी प्यारी से कलेक्शन लग रखें और अगर हम इसकी प्राइस की बात करें ना यह आपको जो वाइट और ब्लैक कॉम्बिनेशन में दिख रहा है ना यह आपको मात्र तीन सो रुपए में मिल जाएगा अगर हम आगे बढ़े तो आपको देखने को मिलेगा यहां जूले वगएरा जो है ना बच्चों के खेलने के परपस से और हम दो जैसे जो है वो भी अगर जूला जाए तो यहां पर आ सारे बच्चे की खुशी नजर आ है मैं जार्ज क्या है इसके टिकेट की साथ रुपए है चरके वाला जूला है क्यों हम आज चुके हैं थोड़ा सा पहले अभी टाइम हो रहा है साड़े तीन और आप दूमिड लगना शुरू हो रहा है देखिए यहां पे नाव पे बैठे हुए हैं और चला रहा है के लिए हैं अच्छा रुपए हैं तो इस पर बस बच्चे हैं हम लोग के लिए नहीं ले आया है अगली बार ले आएगा बड़े के लिए भी आप तर अभी दोस्तों साम हो रही है तो अभी आपको बहुत जादा भीड देखने को मिलेगी जैसे साम होता जाता है वैसे व करें तो बारे बज़े के बाद आप यहां पर आ सकते हैं और रात में 11 बज़े के बाद स्टार्ट हो जाता है दुकान बंद होना तो फ्रेंड्स अभी हम घूम चुके हैं लगबग लगबग पूरा जो मेला है और हमने आपको दिखाया भी कि यहां बहुत सी सस्टी सस्ट परचेस करना उसे परचेस करिए क्योंकि होता है ना कि आगर आप एक ही दुगान पर देख तो वही चीज़े आपको दूसरे दुकान पर सस्टी मिल रही है और हमने पूरा मेला घुमा फिर हमने आपको दिखाया यह अच्छी अच्छी और सस्टी चीज़ें चलिए दोस् क्यार है वागोटे